नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं kingcrof.com। एक बहुत ही बढ़िया वैकेंसी निकल कर आई है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन से, BPSC Bihar 66 combined pre exam. Total post 731 vacancies हैं, रिक्वायरमेंट ऑनलाइन फॉर्म 2020। तो इस फॉर्म को हम कैसे भरेंगे, इसके इंपॉर्टेंट डेट्स, लिंक, फॉर्म की लास्ट डेट, बिगनिंग डेट, पैसे कितने लगेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट, लॉगिन, रजिस्ट्रेशन, सब सभी चीज़ों पे आइए हम बात करते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर आना पड़ेगा जिसका नाम है kingcrof.com, और इस वेबसाइट पर आना पड़ेगा। इसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली पूरे इन्फॉर्मेशन पे जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं आप आ जाएंगे और सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से आप रीड कर लेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और आपको नोटिफिकेशन। तो आइए स्टार्ट करते हैं, इस फॉर्म को देख लेते हैं। इसके बिगनिंग डेट क्या है, 28/9/2020 से आप फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद अगर आप देखेंगे लास्ट डेट तो 20/10/2020 है लास्ट डेट। एग्जामिनेशन की जो फीस है 20/10/2020 तक आप फॉर्म फीस को भी जमा कर सकते हैं। लास्ट डेट कंप्लीट फॉर्म, यानी कि अगर आप कोई गलती कर देते हो, कोई त्रुटि होती है तो 20/10/2020 तक आप फॉर्म को कंप्लीटली फॉर्म भर सकते हैं। एग्जामिनेशन डेट और एडमिट कार्ड की अगर मैं बात करूं तो जैसे ही क्लियर होगा मेरे Twitter अकाउंट पर मैं अपडेट कर दूंगा, आप लोग वहां मुझे ट्वीट करेंगे तो भी मैं आपको वहां पर रिप्लाई कर दूंगा। अब आइए देख लेते हैं इस फॉर्म को भरने के लिए एप्लीकेशन फीस कितनी है। तो जनरल, ओबीसी और अदर स्टेट वालों को छह सौ रुपये देना पड़ेगा, S C S T P H वालों को डेढ़ सौ रुपये देना पड़ेगा। पेमेंट हम कैसे जमा कर सकते हैं तो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग के माध्यम से हम कर सकते हैं। जी हाँ, अब आइए देख लेते हैं एज। एज, एज लिमिटेशन क्या है। 1/8/2020 से काउंट होगा तो मिनिमम एज आप पोस्ट वाइज आप देख सकते हैं और मैक्सिमम एज की अगर मैं बात करूं तो 37 वर्ष होगा जो कि मेल्स कैंडिडेट्स के लिए है और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए मैक्सिमम एज 40 साल है। एज में जो रिलैक्सेशन मिलेगा बीपीएससी के माध्यम से, bpsc 66 रूल के अकॉर्डिंग आपको रिलैक्सेशन मिलेगा जो कि आप नोटिफिकेशन में देख लेंगे। मैं आप नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा मैं अभी नीचे बता देता हूँ। वैकेंसी डिटेल्स आइए देख लेते हैं। टोटल वैकेंसी 731 पोस्ट है। अब क्या है यहाँ पर post, various post under 66 pre 2020। अब यहाँ पर देखिए कैटेगरी वाइज, जैसे कि OBC, EWS, SC, ST, total post अगर आप देखेंगे तो 731 है। तो सभी के अकॉर्डिंग जो भी है आप यहाँ पर देख सकते हैं। ईडब्ल्यूएस के लिए 69 है, एससी के लिए 125 है, एसटी के लिए 6 है, ओबीसी फीमेल के लिए 16 है, ईओबीसी के लिए 139 है, केवल ओबीसी के लिए 68 है। तो ये सारे पोस्ट हैं, टोटल 731 पोस्ट है। अब इस पोस्ट के लिए आपके पास एलिजिबिलिटी यानी आगे आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए। भारत में किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में आपके पास बैचलर डिग्री यानी आप ग्रेजुएशन कंप्लीट हो। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, इसीलिए मैं इसको हाईलाइट कर दूंगा, केवल पुलिस विभाग के लिए ही ये पोस्ट है। अब इसके लिए आपकी ऊंचाई पाँच फुट पाँच इंच आपकी होनी चाहिए, छाती कम से कम आपकी बत्तीस इंच की होनी चाहिए। अब यहाँ पर देखिए मैंने कटिंग करके यहाँ पर चस्पा कर दिया है कि अगर आप कैटेगरी वाइज देखना चाहते हैं कि एज वगैरह क्या है, वो पोस्ट कौन सी है, क्योंकि वेरियस पोस्ट है, तो यहाँ पर वेरियस पोस्ट देखेंगे, पुलिस अधीक्षक की है, जिला जिला समादेष्ट गृह विभाग के लिए है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे गृह विभाग कारा के लिए है, राज्य कर सहायक अनुष्ट के लिए है, इसी तरह ढेर सारी है, पदाधिकारी गन्ना उद्योग विभाग के लिए है, बिहार प्रोबेशन सेवा पदाधिकारी गृह विभाग कारा के लिए है। तो टोटल मेरा कुल मिला के ये देखना है कि जो वेरियस पोस्ट है इसके अकॉर्डिंग आप टैली कर सकते हैं, इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद यहाँ से देख सकते हैं आपकी एज कितनी है। तो अगर आप जैसे कि पुलिस पुलिस उपाधीक्षक गृह विभाग के लिए अगर आप आएंगे देखेंगे तो यहाँ पर आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए और मैक्सिमम सैंतीस वर्ष। इसी के अकॉर्डिंग आप देखिए इतने ढेर सारे जो पोस्ट हैं उसके साथ चालीस साल बयालीस साल अकॉर्डिंग टू पोस्ट है। तो ये आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। अब आइए बात कर लेते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट कहाँ मिलेगी, फॉर्म कैसे भर सकते हैं, लॉगिन कहाँ से होगा। ये रही वेबसाइट जिसका लिंक मैंने यहाँ पर दे रखा है। दूसरा, मैंने इसी लिंक को डायरेक्ट रीडायरेक्ट करने के लिए कि अगर आपको वेब, क्योंकि अभी मैं वेबसाइट के माध्यम से आपको बताऊंगा फॉर्म वगैरह कैसे भरेंगे, नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करेंगे, वही शॉर्ट टर्म में मैंने यहाँ पर दे दिया है, ठीक है। दो तरीके से बताऊंगा, एक इस वेबसाइट के माध्यम से, दूसरा शॉर्ट टर्म के माध्यम से। अब आइए इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पहुंच जाएंगे और टॉप पर देखिए सिक्सटीन नाइन टू थाउजेंड ट्वेंटी यानी आज की डेट में ये आया हुआ है। तो एडवर्टीजमेंट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही एडवर्टीजमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो इसका एडवर्टीजमेंट डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद देखिए अब यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हैं पुलिस उपाधीक्षक गृह विभाग, उसमें आप उम्र आयु वगैरह जो कि मैंने पहले ही शेयर कर रखा है वो सारी चीजें यहाँ पर देख सकते हैं, जिसके साथ आपका रिज्यूम टैली करता है उस फॉर्म को आप भर सकते हैं। अब देखिए शैक्षिक योग्यता यहाँ पर अगर आप देखना चाहते हैं शैक्षिक योग्यता देख लीजिए। देन आप यहाँ पर देखिए आरक्षण, आरक्षण किस हिसाब से मिलेगा उसको आप रीड कर लीजिए, देन आप फॉर्म को भरे। एज के अकॉर्डिंग आप देखिए कोटि वगैरह दिया हुआ है, सबको कैटेगरी वाइज दिया हुआ है। उसके बाद आप स्क्रॉल करते जाइए इस नोटिफिकेशन में बहुत, जैसे शुल्क अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर शुल्क जनरल ओबीसी एससी एसटी वालों के लिए सबके लिए जो भी पोस्ट है यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप इसको रीड कर लें। प्रारंभिक परीक्षा, जो आपकी प्रारंभिक परीक्षा होगी वो कैसे लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे मुख्य परीक्षा हेतु ऐच्छिक विषय एवं कोड निम्नोत हैं, तो इसके जो कोड हैं और जो विषय के अनुसार आपका एग्जामिनेशन होगा उसके सारी चीज़ें यहाँ पर दिया हुआ है। तो ये रही नोटिफिकेशन। अब एज में यहाँ पर देखेंगे तो आप तिथि वगैरह आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लास्ट डेट कब है, बिगिनिंग डेट कब है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर कंसीडर कर सकते हैं। महत्वपूर्ण निर्देश वगैरह आप यहाँ से पढ़ लीजिए, रीड कर लीजिए। तो ये रहा नोटिफिकेशन। इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप अच्छे से आप फॉर्म को पढ़ के फॉर्म भर सकते हैं। तो ये रहा नोटिफिकेशन, आप यहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए इसको भी रीड कर सकते हैं, क्लिक करके इसकी पूरी इंफॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं कि इसका क्या लोक सेवा आयोग जो पटना से है, फॉर्म को कैसे भरेंगे, ईमेल आईडी वगैरह क्या होना चाहिए, मोबाइल आपका वही होना चाहिए, फॉर्म भरने के बाद फ्यूचर में ज़रूरत पड़ेगी, तो इन सभी चीज़ों को यहाँ पर बहुत अच्छे से दिया हुआ है। आप इसको बिना रीड किए फॉर्म को मत भरिएगा। अब आइए देख लेते हैं यहाँ पर सिलेबस, सिलेबस का ऑप्शन, सिलेबस का ऑप्शन दिखाता हूँ। तो ये रहा सिलेबस, आप यहाँ पर सिलेबस के ऑप्शन पर क्लिक करके सिलेबस वगैरह देख सकते हैं। उसके बाद अप्लाई यहाँ ऑप्शन आ जाते हैं, अप्लाई ऑनलाइन। इस फॉर्म को भरने के लिए अब इसको क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर आइए बीपीएससी अप्लाई एप्लीकेशन अप्लाई कर सकते हैं यहाँ से। तो जैसे ही यहाँ पर ओपन हो जाएगा तो ये लॉगिन का ऑप्शन आपको बड़े बड़े शब्दों में दिया हो, तो आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं और यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। प्री रजिस्ट्रेशन, अगर आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, पहले से नहीं है तो आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन आपको करना पड़ेगा। और अगर आपने फ्यूचर में किसी और दूसरी पोस्ट के लिए भी कर रखा तो कोई दिक्कत नहीं, आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊं कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए अगर आप यहाँ पर देखेंगे, अगर स्क्रॉल करेंगे तो 28/9/2020 से आप फॉर्म को भर सकते हैं। आज 16 तारीख है, लमसम 10 दिन बाद ये फॉर्म भर सकते हैं। अभी तो फॉर्म भर नहीं पाएंगे तो रजिस्ट्रेशन आप यहाँ पर तो आएगा नहीं, नहीं जैसे पहले की अपेक्षा कुछ पहले जो वैकेंसीज निकली हैं, आप यहाँ पर देखिए 11/2020 का जो पहले का निकला हुआ है उसका यहाँ पर एप्लीकेशन का अप्लाई का ऑप्शन आ गया। तो यहीं पर नंबर 1 नंबर 2 पे ही आ जाएगा आपका ये पोस्ट, आप यहीं से अप्लाई कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन के लिए जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आएंगे और जब भी ये एक्टिव होगा 28 तारीख के बाद यहीं आ जाएगा, आप फॉर्म को भर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम होती है जी जरूर वीडियो के नीचे कमेंट करें और लॉगिन कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। इसके विषय में और ज़्यादा अधिक जानकारी के लिए बोलेंगे तो डेमो वीडियो में भी बना दूंगा। और फॉर्म आप फ्री ऑफ कॉस्ट अगर आपको भरवाना है तो प्लीज़ कमेंट करें मुझे, मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, Twitter पर, टेलीग्राम वगैरह पर मुझसे जुड़े। रिमोटली आपका सिस्टम लेकर मैं फॉर्म भर दूंगा, जिसके लिए आपको किसी भी साइबर कैफे में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं इसको कर देता हूं बंद। तो मैंने आपको क्या बता दिया, मैं स्क्रॉल करके आपको फिर से बता देता हूं। इस वेबसाइट के माध्यम से मैंने ऑफिशियल वेबसाइट बता दिया, नोटिफिकेशन कहां से डाउनलोड होगा, लॉगिन कैसे होगा और रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, वही सारी चीज़ें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर है। ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर ओपन हो जाएंगे। नोटिफिकेशन आपको डाउनलोड यहाँ से करना है। मान लीजिए आप वेबसाइट के माध्यम से नहीं समझ में आता तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इस ऑप्शन पे, तो आपका ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा डायरेक्टली, ठीक है।
उसके बाद लॉगिन का बटन आ गया है, लॉगिन के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन के ऊपर। तो तीनों चीज़ों के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया, वन बाय वन देखिए सब कुछ ओपन होके आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा और आपको ज़्यादा कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ खुल गया है। ठीक है, अब मैं इसको भी बंद कर देता हूँ। सेम ही चीज़ है। इसके अलावा ये फॉर्म भरने से पहले मैं आपको फिर से बता दूं, यहाँ पर जो मैंने मोटे शब्दों में लिखा है कि पूरा नोटिफिकेशन जरूर पढ़ें। इसके अलावा नहीं समझ में आता तो info@kingcrof.com पर आप मुझे मेल कर सकते हैं। मेरे social media platform Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn पर मैं अवेलेबल हूँ। मेरे फेसबुक के ग्रुप से आप जुड़ जाइए, मेरे टेलीग्राम ग्रुप से आप जुड़ जाइए, मेरे ट्विटर से आप जुड़ जाइए। वहाँ पर सबसे तेज मैं रिस्पॉन्स करता हूँ फॉर्म आपको भराने के लिए, तो मुझे फॉलो करिए। दूसरा, मेरा नाम अमित कुमार सिंह है, अधिक जानकारी के लिए अबाउट चेक कर लें। तो आई थिंक ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। इन केस नहीं है समझ में आई है, कुछ भी क्लियर नहीं है या फिर मैंने कुछ गलती किया तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मुझे सजेशन दें। नेक्स्ट वीडियो में मैं ध्यान रखूंगा। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye and good night.